चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
बीते मंगलवार को पूर्वांचल मोर्चा के दिल्ली प्रदेश प्रभारी दिनेश प्रताप सिंह ने अपने तमाम समर्थकों के साथ bhajpa के विजयी सांसदों से मुलाकात की और उन्हें जीत के लिए बधाई दी। दिनेश प्रताप सिंह ने उत्तर प्रदेश के उन्नाव से सांसद साक्षी महाराज, उत्तर पूर्वी दिल्ली से सांसद मनोज तिवारी, bihar के बेगूसराय से सांसद गिरिराज सिंह से मुलाकात की और उन्हें जीत के लिए बधाई दी। आइए दिनेश प्रताप सिंह के साथ देखते हैं ये खास बातचीत। नमस्कार, मैं हूं प्रवीण, आप देख रहे हैं India Time24 News. देश में 2019 के loksabha चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को ऐतिहासिक जीत हासिल हुई है और ऐसे में दिल्ली में जो तमाम सांसद हैं उनको तमाम लोग पहुंच रहे हैं और जीत के लिए बधाइयां दे रहे हैं। अभी मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं पूर्वांचल मोर्चा के प्रभारी दिनेश प्रताप सिंह, जो दिल, राजधानी दिल्ली में तमाम सांसदों से मिले हैं और ये सिलसिला चल रहा है। इनसे हम बात करेंगे। सर, आ, आज का क्या कार्यक्रम, कितने लोगों के साथ आप सांसदों के साथ पहुंच रहे हैं, मिल रहे हैं?
आज हमारे सब साथी कार्यकर्ता थे, लोगों ने तय किया कि जो अपने दिल्ली से जो जीत करके आए हैं, क्योंकि दिल्ली ने बहुत बड़ी जीत दिया है और इस देश की भागीदारी में दिल्ली तो भारत का केंद्र है, लेकिन दिल्ली में bjp की सातों सीटें एकदम परचम फहरा करके भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने हमारे शीर्ष नेतृत्व के नाम पर हम लोगों ने चुनाव जीता है। loksabha के चुनाव के बाद दिल्ली में भी जो चुनाव होना है छः महीना के बाद, तो एक चरण का चुनाव हमारा हो गया, लेकिन दूसरा चरण का चुनाव अभी दिल्ली का है, जिसमें सारे लोग मिलकर के और उत्साह के साथ फिर अभिवादन करने के बाद, शुभकामना देने के बाद फिर सारे लोग लगेंगे उस चुनाव।
दिनेश जी, एक चीज़ और मैं समझना चाहूँगा, इस बार देखा गया है देश में लोगों ने किसी जाति पाति पर वोट नहीं दिए हैं, धर्म के आधार पर नहीं दिए हैं, हर शख्स ने एक प्रधानमंत्री चुना है, क्या सहमत हैं?
बिल्कुल, इस बार जो है जो लोग जाति पाति के राजनीति के ठेकेदार अपने को समझते थे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कभी भी इन सारी चीज़ों में विश्वास नहीं किया, लेकिन जो लोग जिनकी खेती बाड़ी ही जाति पाति की राजनीति थी, जिनकी खेती बाड़ी ही धर्म धर्म की राजनीति, जिनकी खेती बाड़ी थी, हम्म, तो उन लोगों के लिए इस बार देश की जनता ने उन्हें बहुत अच्छी तरीके से समझाया है कि बहुत दिन तक झूठ, फरेब, जाति पाति, भ्रष्टाचार, दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा करके आप इस देश की राजनीति को आगे नहीं बढ़ा सकते। इस देश की राजनीति को एक ईमानदार, सचरित्र, निष्ठावान, देशभक्त, हम्म, मोदी जैसे लोग ही इस देश को चला सकते हैं। इस देश की जनता ने ये प्रमाणित कर दिया।
तो दिनेश जी, आने वाले कुछ महीनों में दिल्ली vidhansabha में चुनाव है, क्या इसी तरह का सहयोग रहेगा? क्या यही जीत एक ऐतिहासिक दिल्ली में भी होने वाली है?
देखिए, ये जीत हम लोग भारतीय जनता पार्टी के सिपाही हैं। हमारे नेता हमारे पार्टी के और इस देश के प्रधानमंत्री हमारे नेता हैं, तो जब हम दिल्ली जीतेंगे तो निश्चित रूप से जो केंद्र की योजनाएं हैं दिल्ली में जिनको लागू करना है, जो हमारे केंद्र की योजनाएं हैं जिनको दिल्ली में लागू करना है, जैसे एक आयुष्मान भारत है, पाँच लाख रुपया मिलता है इलाज के लिए गरीबों को, तो हमारी सरकार नहीं है दिल्ली में, तो इस वजह से उस योजना का शुभारंभ दिल्ली में नहीं हुआ, उसको लागू नहीं किया जा सका।
तो आज आप
लेकिन अगर हमारी छः महीना के बाद हमारी सरकार बनती है तो दिल्ली भी केंद्र के साथ कदम से कदम मिला करके चलेगा और दिल्ली का सर्वांगीण विकास होगा। इसलिए दिल्ली की जनता हम पर भरोसा करेगी और हम दिल्ली स्टेट में सरकार बनाएंगे, मुझे पूर्ण विश्वास है।
तो अभी आप आज कितने लोगों से मिल चुके हैं और क्या कुछ शेड्यूल है आपका, कितने लोगों से और मिलने वाले हैं, कितने सांसदों और मिलने वाले हैं?
नहीं, हम अपने प्रदेश अध्यक्ष जी से मिलने के लिए गए, डॉक्टर हर्षवर्धन जी से मिलने के लिए गए और हमारे जो टुकड़े टुकड़े गैंग को हरा कर गए, जो लोग ये समझते थे कि bihar में इस चीज़ को ले जा करके उनके पीछे बहुत सारी शक्तियाँ थी, congress के भी लोग लगे हुए थे, कम्युनिस्ट के लोग थे, बहुत सारे जो आ, मैं तो कहूँगा कि दिल्ली से लेकर और पूरे देश के कोने कोने तक जो टुकड़े टुकड़े गैंग वाले हैं उनके दिमाग में थी कि किसी भी तरीके से हम कन्हैया कुमार को जिता दें, तो उनके मुंह पर जो राष्ट्रवाद का करारा तमाचा लगा है कि ये देश सबसे पहले है, तो उस चीज़ को जीत के रूप में दर्ज कराने वाले गिरिराज सिंह जी हैं। तो माननीय गिरिराज सिंह जी के यहाँ हम लोग मिलने के लिए गए और उनको बधाई दिए। हम्म।
अभी आप कितने और सांसदों से अपनी टीम के साथ मिलने जा रहे हैं?
ऐसी कोई योजना नहीं है, दो चार लोगों से मिलना था, हम लोग मिले और मिलना जुलना तो कार्यालय में भी होते रहता है, सभी जगह मिलना जुलना तो होते ही रहता है। तो ये ऐसा कोई एजेंडा नहीं है कि इतने लोगों से मिलना है, उसको एजेंडा के रूप में लेकर के हम लोग काम नहीं करते हैं।
एक और आखिरी मैं सवाल करना चाहूँगा, देश में जिस तरह से जीत हुई है भारतीय जनता पार्टी की, जाहिर है लोगों की उम्मीदें भी बढ़ चुकी हैं, तो और रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्टी के ऊपर आ गई है, तो आपका क्या कहना है इस पर, किन चीज़ों को प्राथमिकताएं देनी चाहिए, किन कार्यों को प्राथमिकताएं देश में दी जानी चाहिए आने वाले पाँच सालों में?
देखिए, अभी सरकार ने जो काम किया है पाँच साल में, माननीय नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार काम की है, तो काम का स्टार्टिंग भी बहुत स्तर पर हुआ है, एक योजना नहीं है, बहुत योजनाएं हैं, परंतु उन योजनाओं के साथ अभी उसका बहुत जगह इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। जब धीरे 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 जब वो इम्प्लीमेंट होने लगेगा, आपको दिखने लगेगा, जब दिखेगा आपको तो सारी चीज़ें पाँच साल में जिसका शुभारंभ हुआ वो पाँच साल में चीज़ें आपको दिखने लगेंगी। और जब चीज़ें दिखेंगी तो लगेगा कि वास्तव में एक नया भारत का निर्माण हुआ है, एक नया भारत बना है और भारत विश्व में अपनी कीर्तिमान को स्थापित करेगा। और हम लोगों का सपना था, पूरे भारतवासियों का सपना था, पूरे देश के लोगों का सपना था, जो हमारे देश को स्वतंत्र कर रहे उनका सपना था, जो इस दुनिया में नहीं रहे अब, लेकिन हमारे आदर्श हैं, उनका सपना था, हमारा सपना है, आपका सपना है कि आज वो सारे लोग यही चाहते हैं कि भारत जगत गुरु भारत के रूप में और भारत विश्व का नेतृत्व करे। तो मुझे उम्मीद है कि पाँच साल में इस देश की ताकत इतनी बढ़ेगी नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में कि भारत वास्तव में विश्व का नेतृत्व करेगा। लोगों के मन में, लोगों के विचार में, लोगों के संस्कार में और राष्ट्रभक्ति जागृत हुई है, देश प्रेम जागृत हुआ है और इसका जीता जागता नमूना उदाहरण आप भी देख रहे हैं। और इसी विश्वास के साथ कि देश जगत गुरु भारत बनेगा, देश में किसी भी तरीके की समस्या नहीं रहेगी, सबका साथ सबका विश्वास, और मोदी जी ने उसमें कहा भी कि विश्वास, ये सबको लेकर के पुनः पाँच साल सरकार चलेगी और भारतीय जनता पार्टी माननीय मोदी जी की जय जयकार होगी। और मुझे लगता है कि इतना काम होगा कि आने वाले समय में भी जब हमारी पार्टी loksabha के चुनाव में जाएगी तो हम कार्यकर्ताओं को समझाना नहीं पड़ेगा, लोग समझे रहेंगे और हम कार्यकर्ताओं को बुला करके कहेंगे कि तुम्हारी पार्टी ने इतना काम किया है, इसलिए हम पुनः इस देश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार चाहते हैं, नरेंद्र भाई मोदी को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। ऐसा मेरा मानना है।
कैमरा जर्नलिस्ट निखिल के साथ India Time24news के लिए परवीन की रिपोर्ट।
चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।